I lost four lakh rupees in options and trading, अब मैं इसे कैसे रिकवर करूं, क्या आप मेरी हेल्प कर सकते हैं? I lost seventy five thousand rupees in options trading, मैं इसे कैसे रिकवर करूं? इस तरीके के मैसेज मुझे डेली बेसिस पे दो से तीन मैसेज आते हैं, जहां पे कोई ना कोई ऐसी स्टोरी होती है जहां पे ऑप्शन TRADING में एक अच्छा नुकसान करा हुआ है। क्यूमुलेटिव अगर मैं पिछले तीन साल से सोशल मीडिया पे एक्टिव हूँ, अगर मैं सारे लॉस को क्यूमुलेट करूँ जो मुझे सिर्फ मैसेजेस में आए हैं, तो टोटल सम निकलता है टेन करोड़ रुपीस के भी ऊपर, जो टोटल नुकसान मेरे नॉलेज में जो लोगों ने मुझे बताया क्यूमुलेटिवली पिछले तीन साल में। इन सब का आंसर जो मैं इन्हें करता हूं वो सेम रहता है, stop options trading. यस, क्या आपने सोचा है कि रिसेंट में जितने भी स्कैम्स आपने देखे जहाँ पे फेक पीएनएल बनते हैं, जहाँ पे ये समझ में आया कि ट्रेनिंग से इनकम ज़्यादा हो रही है और TRADING से तो ओवरऑल नुकसान हो रहा है, ऐसे काफ़ी पॉपुलर केसेस रिसेंटली में आए। उस सब चीज़ में अगर आप कॉमन एलिमेंट देखेंगे तो वो क्या है? वो है options trading. क्या आपने एक भी स्कैम ये देखा जहां पर स्विंग ट्रेडर नुकसान कर रहा था? क्या आपने एक भी स्कैम ऐसा देखा जहां पे कोई इन्वेस्टर नुकसान कर रहा था? क्या आपने कोई भी एक ऐसा देखा जहां पे एक पोजिशनल ट्रेडर जो है वो कोई स्कैम कर रहा था? नहीं। ये सारे स्कैम्स जो हमें दिखे हैं पीएनएल रिलेटेड, ये सब में एक ही चीज कॉमन थी, वो है options trading. ऐसा क्यों? क्योंकि option trading more than money making एक उम्मीद का गेम है। एक उम्मीद जो आपको मिलती है कि आपका स्मॉल कैपिटल एक बहुत ही कम समय में बहुत तेजी से बढ़ सकता है। जो भी options trading में जाते हैं ना, मेजॉरिटी ऑफ द लोग जो होते हैं उनका कैपिटल कंपैरेटिवली स्मॉल होता है, तीन लाख, चार लाख, एक लाख, पचास हजार, चालीस हजार, और यही उम्मीद से जाते हैं कि फटाफट हम इस कैपिटल को तीन गुना चार गुना कर देंगे। बट 99% ऑफ द केसेस में एंड आउटकम होता है लॉसेस। एक परसेंट सक्सेस रेट है options trading में। देखिए काफी सारे लोगों का यहाँ नेगेटिव कमेंट भी आएगा क्योंकि मैंने है ना उनकी होप और उनकी उम्मीदों के अगेंस्ट बात करी है। अब आप उम्मीद में हैं कि यार मुझे option trading में दस गुना पैसा है, मैं दो महीने में कमा लूंगा, और आप ये वीडियो आपके सामने आया जो मना कर रहा है कि यार 99% यहाँ पे फेलियर ही होंगे, तो बहुत ही नेचुरल सी बात है कि एक नेगेटिव कमेंट आएगा, एक एंग्रीनेस आपके अंदर आएगी जो अब आप कमेंट में जाके लिखने वाले, तो मुझे वो पहले से ही पता है, अगर आप लिख भी देंगे तो फर्क नहीं पड़ेगा, बट अगर आप ये वीडियो पूरा देखेंगे तो हो सकता है आपको कुछ फर्क जरूर पड़े, आपका पैसा जरूर सेव हो। हाँ, मुझे नहीं समझ में आती ऑप्शन TRADING, सिंपल सी बात है यार, मेरा एक दिमाग है, दस दिमाग नहीं है कि मैं alpha, beta, theta, gamma, three P M strategy, two P M strategy, morning opening range breakout, ten A M strategy, twelve P M strategy, Scalping, directional, non directional, low VIX environment, high VIX environment, ये सब चीजें समझ पाऊं उसके लिए मेरे पास सिर्फ एक ही दिमाग है। यार क्या कर रहे हो आप, खुद सोचो। पंद्रह स्ट्रैटेजी आपने हर टाइम, हर एक घंटे, हर दस मिनट की स्ट्रैटेजी बना के रखी है और आप सोच रहे हो कि इन सब के बाद आप स्ट्रैंगल, स्ट्रैडल और ये सब चीजें भी करोगे। सत्रह अठारह स्ट्रैटेजीज टोटल बना के रखी है, कैसे समझ में आएगी? प्रॉब्लम यह है कि ये चीजें प्रोसेस करना इजी नहीं है। हाँ, मैं ऐसा नहीं बोलूंगा कि इम्पॉसिबल है, कोई भी नहीं सक्सेसफुल है options trading में, मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं बोल रहा हूं। लोग है सक्सेसफुल options trading में भी, बट सिर्फ वन परसेंट, नाइन्टी नाइन परसेंट नुकसान करते हैं। और मैंने ट्राई भी करी है शुरुआत में मेरे करियर के, बट मैंने भी वहां पे नुकसान ही खाए। और इतनी पंद्रह सत्रह स्ट्रैटेजीज के बाद मेरा दिमाग है ना बिल्कुल खत्म हो गया था कि यार कर क्या रहा हूं, ये हो क्या रहा है, कोई कुछ बोलेगा, कोई कुछ बोलेगा, कोई भी कोर्सेज लेंगे, कुछ भी लेंगे, आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर तो कभी मिलता ही नहीं है इसमें। हमेशा कुछ ना कुछ इफ एंड बट्स के साथ आपको देखने को मिलता है। तो अब करना क्या चाहिए? देखिए, options trading को बंद करना चाहिए। यहां पे सिर्फ एक ही बंदा पैसा कमाता है, वो है ब्रोकर। हाँ, अगर आपका कैपिटल बहुत अच्छा है, जो कि 99% ऑफ द चांस है कि वो नहीं होगा आपका, अगर आपका कैपिटल बहुत अच्छा है, एक करोड़, दो करोड़, तीन करोड़ का कैपिटल है, option selling is very profitable. But उसके लिए उतना कैपिटल चाहिए कि आप वो वोलाटिलिटी को हैंडल कर पाए, आप चीज़ों को कैरी कर पाए। वहां पे भी मैं इंट्राडे ट्रेडिंग नहीं बोल रहा हूँ, ऑप्शन सेलिंग में भी मैं वहां पे कैरी की बात ही कर रहा हूँ ऑप्शंस में। बट उसके अलावा अगर आप इंट्राडे कर ट्रेडिंग कर रहे हैं ऑप्शंस में, bank nifty, nifty, इसमें सक्सेस होने के चांसेस सिर्फ वन परसेंट है। तो ये जो उम्मीद का खेल है जिसके कारण मेजॉरिटी लोग पैसा डुबा रहे हैं, आप इसका चांस ऑफ विनिंग भी समझिए। चांस ऑफ विनिंग है वन परसेंट। मेरा ऐसा बोलना है कि अगर आपको इतना ही बड़ा सट्टा खेलना है कि यार मैं एक का दस करना है, इससे बेटर चांसेस ऑफ विनिंग जो है ना वो आपके कैसीनो में है। वहां पे आप जाके रोलेट खेलेंगे ना तो 50-50% चांस हो जाते हैं, जो कि आपके options trading से ज्यादा है। तो सट्टा करना है ना तो कैसीनो में जाके करो, मजा भी आएगा और पैसे जीत गए तो वो बात अलग, बट options trading में चांसेस ऑफ विनिंग उससे भी कम हो जाते हैं। अब करे तो करे क्या? देखिए, ये जितने भी मैसेज आते हैं उनको मैं सेम रिप्लाई करता हूं, आप स्विच करिए कैश ट्रेडिंग में। कैश ट्रेडिंग में ओवर द पीरियड नुकसान हो ऐसे चांसेस है ही नहीं। अगर आप रिस्क मैनेजमेंट फॉलो कर रहे हो ना तो उसके चांसेस ही नहीं है। क्यों, मैं बताता हूं। सबसे पहले यहाँ पे लिवरेज नहीं है। अगर आपके पास एक लाख कैपिटल है तो आप जो भी करोगे वो एक लाख कैपिटल पे करोगे, जबकि अगर आप options trading में करते हो तो यही आप एक लाख पे बीस लाख का ओवरऑल गेम खेल रहे हो, और उसमें क्या होगा, एक गलती और आपका एक लाख सिंगल डे हो सकता है सत्तर परसेंट अस्सी परसेंट तक चले जाए। बट कैश ट्रेडिंग में ऐसा नहीं होगा, एक लाख में मान लीजिए आपने तीस परसेंट की पोजीशन ली, क्योंकि अभी आपका कैपिटल एक लाख है, उस एग्जांपल के हिसाब से मैं बता रहा हूँ कि आपने twenty thousand rupees, twenty five thousand rupees का स्टॉक लिया, आपने सेवन परसेंट का स्टॉप लॉस लिया, आप मैक्सिमम इसमें fourteen hundred rupees, fifteen hundred rupees का नुकसान करके बाहर निकल जाओगे। बट और आपके पास इसमें गलती करने का स्कोप भी होता है कि यार चार बार भी अगर आपने गलती करी तो ऐसा नहीं होगा कि आपका कैपिटल ही खत्म हो जाए। ठीक है, थोड़ा सा ड्रॉडाउन आएगा जो मैनेजेबल होता है, क्योंकि आप ओवर द पीरियड सीखते भी जाएंगे। बट options trading में गलती का तो कोई स्कोप ही नहीं है, एक गलती और गेम ओवर। तो ऐसी चीजें क्यों करनी है जीवन में जहां आपका हार्ड अर्न्ड मनी ओवर हो जाए, और ये जानते हुए कि जो प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग है वो बहुत कम है, वो सिर्फ एक परसेंट है जो options trading में आपके साथ है। बट उम्मीद, ये उम्मीद का जो गेम है, जो आप स्क्रीनशॉट्स देख देख के जा रहे हो, जो कि मैक्सिमम फेक है, जो आप कोर्सेज ट्रेनिंग प्रोग्राम्स ले रहे हो ऑप्शन में, जहाँ पे सत्रह अलग स्ट्रेटेजीज मिलेगी जो मैंने आपको बताई है, ये लेकर आप सोचते हो कि आप सक्सेसफुल बन जाओगे, तो ये उम्मीद का खेल है, प्रॉफिट कमाने का नहीं। तो उम्मीद के खेल से बचना बहुत जरूरी होता है। कैश ट्रेडिंग पे स्विच करिए, Swing ट्रेडिंग करिए, छोटे छोटे गेन्स इसमें आप कंबाइन कर सकते हैं। अगर आपका पेशेंस लेवल और अच्छा है तो आप ट्रेंड फॉलोइंग करिए, पोजिशनल ट्रेडिंग करिए, जहाँ पे एक मीनिंगफुल पैसा भी बनता है, बहुत पीसफुल बनता है। मेरी है ना पंद्रह स्ट्रैटेजीज नहीं है, सिर्फ तीन स्ट्रैटेजी है मेरी जो मैं फॉलो करता हूँ, और I am very satisfied with the results also. काफी लोग देखिए आप कमेंट में ये पूछेंगे आपका पीएनएल बताओ। देखिए सारी चीजें लाइव रहती है, लिवरेज तो रहता नहीं है। अगर मैं सात परसेंट पे स्टॉप लॉस पे कट कर रहा हूँ मेरी स्विंग ट्रेड में, क्या चांस है कि एंड में नुकसान होगा? ठीक है, एक दो महीने हो सकता है, और होता भी है एक दो महीने कभी-कभी जब मार्केट बहुत बेकार होते हैं, बट ओवर द पीरियड अगर मैं दो साल तक करूं तो क्या इसमें चांस है कि आप नुकसान करो? कौन सा आपने ऐसा स्कैम देखा जहां पे कोई स्विंग ट्रेडर की बात कर रहा था, जहां पे कोई पोजिशनल ट्रेडर की बात कर रहा था कि उसने नुकसान करा? होता ही नहीं है, क्योंकि लिवरेज ही नहीं है। क्योंकि हम अगर दस लाख है तो हम दस लाख से ही गेम खेल रहे हैं, और वो भी इंट्राडे के लिए नहीं, वो भी होल्डिंग बेसिस पे। इसीलिए options trading से बचे, ये उम्मीद के खेल में मत घुसे, इसमें आप जो है वो भी गवा देंगे। जो पेशेंस से, हार्ड वर्क से पैसा बनता है, वो आप चाह रहे हैं कि आप फटाफट किसी किस्मत के तरीके से बना ले, वो नहीं होगा। सो उम्मीद करता हूं आप इसको एक नेगेटिव सेंस में नहीं देंगे। तो मुझे पता है काफ़ी सारे लोग ये वीडियो देख के गुस्सा हो गए होंगे ऑलरेडी, और आपने कमेंट में भी अभी तक देख लिया होगा वो बात, क्योंकि उम्मीद पे जब कोई पानी फेरता है तो उसके अगेंस्ट में कुछ ना कुछ तो लोग बोलते ही है। मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में। अगर आपको बात समझ में आई है तो कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching. C A Devang Maheshwari.